Surekha अपनी झोपड़ी के आगे झाड़ू लगा रही थी कि तभी तेज आंधी तूफान चलने लगता है और हवा के झोंके से कूड़ा कचरा बिखर जाता है। अरे नहीं, कितनी मेहनत से झाड़ू मारा था मैंने, फिर से सब कुछ फैल गया। ये बारिश का मौसम भी बड़ा सताता है, कभी धूप होती है और फिर अगले पल बरसात होने लगती है।
अरे Surekha, जल्दी से मुझको दो रोटी बना के दे दो, मैं जाऊं।
तभी तेज तेज की बिजली चमकने लगती है और बादल गरजने लगते हैं, जिसे देखकर सास गंगा डर जाती है। हे राम, शुरू हो गया आफत का महीना, ऊपर से कैसी मूसलाधार बारिश हो रही है, कहीं छत ना टपकने लगे। तभी छत के कई जगह जगह से बारिश का पानी घर में आ जाता है और कई हिस्सों से मिट्टी भी झड़ने लगती है, जो कि सब्जी में गिर जाता है और Surekha को पता नहीं चलता।
माँ, लौती सब्जी बन गई तो जल्दी से दे दो, पेट में चूहे दौड़ रहे हैं।
देती हूँ टिंकू। माँ जी, नरेश जी, आप दोनों भी खा लीजिए।
कहाँ बैठकर खाएं Surekha, हर जगह की जमीन तो गीली पड़ी है।
इधर थोड़ा सूखा है, यहीं पर खा लीजिए सब लोग। बहू चल, सबसे पहले बारिश का पानी बाहर निकालते हैं, फिर साथ में खाएंगे। जी माँ जी। Surekha बरसात का पानी आंगन में फेंकने लगती है, तभी साइकिल पर सवार डाकिया चिट्ठी लेकर आता है।
चिट्ठी चिट्ठी,
किसकी चिट्ठी है रहीम चाचा?
शहर से तेरी नंद की चिट्ठी आई है।
एक महीने पहले का भेजा हुआ है, अब जाके आई है। हम गरीबों के गांव देहात में कहाँ चिट्ठी समय से पहुंचती है। तभी ननद की चिट्ठी देखकर उस गरीब भाभी का दिल भर आता है। Surekha चिट्ठी पढ़ती है। प्रणाम भाभी, कैसी हैं? आशा करती हूँ सब कुशल से होंगे। आप मामी बनने वाली हैं और मैं गांव आ रही हूँ। दो साल बीत गए आपको देखे। एक बार फिर हम दोनों ननद भाभी आम के बौर देखेंगे, संग में सावन के झूले झूलेंगे। आपकी ननद पूनम। <laughs> मेरी ननद आ रही है अपनी गरीब भाभी से मिलने। ननद के आने का समाचार सुनकर गरीब Surekha बहुत खुश होती है, तो वहीं अपनी गरीब भाभी के हालातों से अनजान अमीर ननद भी बेहद खुश थी।
पूनम, तुम रेडी हो गई? चलो कार तैयार है।
जी प्रेम जी, मैं तैयार हूँ। फिर दोनों कार में बैठकर गांव के लिए निकल जाते हैं और पूनम बारिश की बूंदों को देखते हुए अपनी भाभी के घर में बिताए खुशी भरे गुजरे लम्हों को याद करती है। भगवान का शुक्र है आज करारी धूप निकली, उपले बनाकर सुखा लेती हूँ। Surekha उपले बनाने लगती है, तभी एक पुराना सलवार कमीज पहने पूनम किताबें लिए अंदर आती है। भाभी, इतनी मिर्ची जैसी धूप में आप क्या बना रही हैं? उपले बना रही हूँ पूनम, बारिश का मौसम शुरू होने वाला है, अगर उपले बनाकर इकट्ठे नहीं करूंगी तो दो तीन महीने चूल्हा कैसे जलेगा। मैं भी बनवाती हूँ उपले भाभी। नहीं मेरी प्यारी ननद, मैं नहीं चाहती कि इतने सुंदर सुंदर हाथ तुम उपले बनाने में खराब करो। पर भाभी सीखूंगी नहीं तो ससुराल जाकर ये सब कैसे करूंगी? भगवान ना करे तुम्हारा नसीब तुम्हारी गरीब भाभी जैसा हो। तुम्हारी शादी मैं अच्छा घर देखकर करूंगी, मैं तुम्हें बस खुश देखना चाहती हूँ। Surekha अपनी ननद पर जान छिड़कती थी, क्योंकि जब Surekha ब्याह कर आई थी तो पूनम काफी छोटी थी। Surekha ने अपनी ननद को बेटी के समान लाड़ प्यार से पाला था। कुछ दिन में पंडित जी पूनम के लिए रिश्ता लेकर आते हैं।
ये देखो Surekha, लड़का ऊंचे खानदान का है और इकलौता भी। वही ऐसा लड़का चिराग लेकर ढूंढने से भी नहीं मिलेगा।
सचमुच लड़का तो बहुत ही सुंदर है, मेरी प्यारी ननद की जोड़ी कितनी सुंदर लगेगी इसके साथ, है ना माँ जी? लेकिन बहू, इतने संपत्ति वाले लोग हमारे घर की गरीब लड़की से रिश्ता जोड़ेंगे?
जी बिल्कुल गंगा बहन, इन्हें तो लड़की अपने घर लेकर जानी है, बस इनकी एक ही मांग है कि बारात वालों की खातिरदारी अच्छे से हो।
आप चिंता मत कीजिए पंडित जी, हम लड़के वालों का अच्छे से स्वागत सत्कार करेंगे। माँ जी इस घर में शादी करके हमारी पूनम का भाग्य संवर जाएगा। Surekha ननद की शादी के खातिर अपने सारे गहने बेच देती है और कर्ज उठाकर धूमधाम से ननद की विदाई कर देती है। जहां पूनम महलों वाले ससुराल की बहुरानी बन जाती है और इधर घनघोर गरीबी Surekha के घर पर बिजली की तरह टूट पड़ती है। तभी ढेर सारे तोहफों के साथ ननद कार में से उतरती है और क्या देखती है कि घर पर छत की जगह तिरपाल बंधा पड़ा है, जिसमें से पूरे के पूरे घर में पानी टपक रहा था और टिंकू रानी एक कोने में बोरी की टाट ओढ़कर भूख से मुरझाए हुए चेहरा लेकर बैठे हुए थे।
माँ मुझको बहुत तेज की भूख लगी, कुछ बना दो ना, पेट भी दुख रहा है। <laughs>
क्या बनाऊं मेरे लाल, घर में कुछ भी नहीं है बनाने को, ऊपर से तेरे बाबूजी भी नहीं आए अभी तक।
बहू ओ बहू, मेरे मुंह पर पानी की छींटे पड़ रहे हैं।
हे भगवान, अब तो घर की छत झरने की तरह बह रहा है, सारे बर्तन और बाल्टी पहले लगाया हुआ है। तभी कोने में से एक फटा चिटा तिरपाल उठाकर Surekha सास के खटिए के पास लगा देती है और दरवाजे पर खड़ी अमीर ननद आंखों में आंसू लिए अपनी गरीब भाभी और परिवार पर छाई बेबसी का ऐसा आलम देखकर दुखी हो जाती है। मेरी भाभी इतनी गरीबी से जूझ रही थी और मुझे मालूम नहीं हुआ। <laughs> वहीं खड़ी खड़ी ननद सिसक सिसक कर रोने लगती है।
माँ माँ दरवाजे पर कोई आया है।
कौन है दरवाजे पर? नरेश जी आप हैं क्या? आंसू पोंछ कर झूठी मुस्कुराहट के साथ पूनम अंदर आती है। उसने महंगी सी साड़ी, सैंडल, झुमके, गहने सब पहना हुआ था। वहीं ननद को देखकर बरसात के चलते दुखों में समाया हुआ सा उस गरीब भाभी का मन खुशी से गदगद हो जाता है। पूनम मेरी प्यारी ननद आ गई तुम, कितने वक्त के बाद देखा है तुमको। प्रणाम भाभी, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आओ बैठो। प्रेम जी आप भी बैठिए। बरसात की वजह से घर में भरे पानी को देखकर Surekha हिचकिचाते हुए उन्हें खाट पर बिठाकर बोलती है, आप दोनों बैठिए, मैं अभी आई। बारिश में भीगते हुए वह आंखों में आंसू लिए बारिश में निकल जाती है। हे भगवान, मेरे हाथ में एक भी पैसा कौड़ी नहीं है। पहली बार शादी के बाद पूनम मेरे घर आई है, कुछ तो बनाना बनता है। पकौड़े कितने खाने पसंद है उसको, तो बरसात में मैं वही बनाऊंगी। मन में उम्मीद लिए वह पड़ोसन का दरवाजा खटखटाती है। ललिता बहन, ओ बहन, जरा दरवाजा खोल दो। तो फिर मुंह उठाकर आ गई मांगने के लिए, अब क्या चाहिए?
ललिता बहन, मुझे थोड़ा सा आटा चावल और बेसन आलू दे दो, शादी के बाद पहली बार मेरी ननद घर आई है। अरे तो अपनी ननद की खातिरदारी क्या मेरे घर की रसोई से करवाएगी? इतना सब कुछ नहीं दूंगी, मैं थोड़ा आटा और तेल देती हूँ, उसी को लेकर जा। पड़ोसन कंजूसी से कुप्पी में से नाप जोख कर थोड़ा तेल और थोड़ा ही आटा लाकर देती है, जिसको Surekha अपनी फटी हुई साड़ी के आंचल में छुपा कर घर ले आती है और मजबूरी में आटे के पकौड़े तलती है, मगर बरसात के कारण चूल्हे के आसपास खूब पानी टपक रहा होता है और लकड़ियां गीली होने की वजह से नहीं जलती। गरीबी व्यथा का गम भरा नजारा देखकर घर आई अमीर ननद का दिल रो पड़ता है। ये लीजिए आप दोनों गरम गरम पकौड़े खाओ। तभी दोनों बच्चे पूनम का मुंह देखने लगते हैं और पूनम अपने दोनों भतीजा भतीजी को प्यार से पुचकारते हुए पकौड़े देती है। टिंकू, रानी, बुआ के पास आओ, पकौड़े खाओगे? अरे नहीं पूनम, तुम खाओ, ये तो खाते ही रहते हैं। तभी भीगे तन बदन नरेश मायूस चेहरा लेकर घर में घुसता है और उन दोनों को बिना देखे ही गरीबी का सारा राग सुना देता है।
आज भी कोई काम नहीं मिला Surekha, पिछले तीन दिन से काम के चक्कर में भटक रहा हूँ, मगर बरसात के चलते काम ही नहीं है। आज मेरे बच्चे भूखे रहेंगे। हे भगवान, ये कैसी गरीबी लाचारी है। <laughs> ये बारिश का मौसम कभी तो हम गरीबों के दरवाजों पर खुशियां लेकर आता, पर हम बार दुख ही देकर आता है।
यह सुनकर तो जैसे ननद का कलेजा फटने को आ जाता है और वो फूट फूट कर रोती है। <laughs> भाभी, इस घर से मेरी विदाई क्या हुई? आपने एक पल में मुझे इतना पराया कर दिया कि अपने दुख अपने गम भी नहीं बांटे। आप लोग इस हालातों में जी रहे थे। पूनम, हम तुम्हें सुखी देखना चाहते थे और ये मौसम की मार तो हमारे लिए हर बार की है, और शादी के बाद लड़की को लड़के के मन से चलना होता है, इसलिए बस।
पर भाभी, जैसे पूनम आपकी नंद है, मैं भी तो आपके भाई की तरह हूँ। इस परिवार से मेरा भी तो नाता है। भैया, अब आपको इधर उधर काम ढूंढने के लिए भटकने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग मुझे कुछ मानते हैं तो मदद करने दीजिए आप लोगों की।
प्रेम परिवार के बुरे हालातों में बहुत मदद करता है और दोनों मिलकर घर की छत पक्की करवाते हैं और Surekha अपनी ननद की मदद लेकर होटल का काम शुरू कर देती है, जिसमें बरसात के मौसम में बैठकर बहुत से लोग खाना खाते हैं और उनकी परिस्थितियां सुधर जाती हैं।